नमस्ते विद्याद्यमिक्रों, अपने हिंदी में आठ चेप्टर बोना हो गए हैं, इसलिए पुन्द्रावर्कर पूर्बी मैंने आपको दाश्प्रियर में करवाया था, आज माम देखेंगे एल्दा और दुसरे पाड़ का फिर से पुन्द्रावर्कर, तो यहाँ पे अपना जो पहला पाड़ है, चित्र के संग संग, तो यहाँ पे पहला चित्र दिया है, चित्र के संग संग में चित्र दिया है, उस चित्र में क्या-क्या दिखाई गए रहा है, चित्र देखकर प्रस्ण के उत्तर लिखने हैं, तो यहाँ पे सड़क के उस पा सड़क के इस पार यहां पे एक आदमी साइकिल में साइकिल की टायर में हवा भर रहा है और उसके पास में एक दुकान है उस दुकान के तंडे पर तोता बैठा हुआ है और वहां पे एक कुझड़ी यानी की सबजी पेचने वाली जो सबजी पेचने वाली है वो अपने माधे पे तोकरी लेकर उसमें बहुत सारे फ़र और सबजी लेकर जा रही हैं और उसके आगे एक गुबारे वाला हवा में गुबारे उड़ाटा हुआ गुबारे पकड़ कर लेकी जा रहा है गुबारे में गेस बरी हुई है इसलिए वह गुबारे हवा में उड़ रहे हैं और उस गुबारे वाले के पास में एक मोची बेठा हुआ गुबारे के पास में एक मोची अपने साधन लेके बढ़ा हुआ और जो मोची है उसके पास में एक उत्ता लेटा हुआ है वह आराम कर रहा है वह मूल कर सड़क पर सो रहा है वह आराम कर रहा है तो यहां पर पहला चितर और सड़क पर एक रिक्षा जा रही है रिक्षे के पीछे दो कार आ रही है रिक्से के पीछे कितने कारे आ रही है तो दो रिक्से के पीछे दो कारे आ रही है और रिक्से में एक ही पेसेंजर बेठा यानि कि एक ही सवारी बेठी हुई है तो उसमें दूसरे पेसेंजर क्यों नहीं है तो क्योंकि उसको दूसरे पेसेंजर नहीं मिले इसलिए एक ही पेसेंजर मेठा हुआ है और उसके आगे एक बाइक वाला मोटर साइकल लेकर जा रहा है तो यहाँ परस्न दिये हैं कुछ पहले चित्र में कौन-कौन सी क्रिया ये वो रही तो उसका उत्तर है, पहले चित्र में साइकल में एक आदूली साइकल की टायर में हवाब बर रहा है दुकान के डंडे पर तोता बेखा हुआ है मोची अपने साधन खोल कर शड़क के इस पर बेखा हुआ है उत्ता मू लड़का हर सोया हुआ है एक गुबारे वाला हवा में गुबारे उडाते हुए जा रहा हैं एक कुझड़ी माते कोफली रखकर सबजी बेजने जा रही हैं इस तरह की प्रियाई पहले चित्र में हो रही हैं तो यहां पर दूस्रा प्रस्ण दिया है कि गुबारे हवा में क्यों उड़ रहे हैं तो गुबारे हवा में इसे लिए उड़ रहाए क्योंक्य उसमें गेस बरी हुई है गुबारे हवा में इसलिए उड़ रहे हैं क्योंकि उसमें घेस बरी हुई है त्यूब में हवा कब बर क्यों बरी जाती है तो जब हवा खतम हो जाती है तब त्यूब में हवा बरी जाती है चित्र में कुट्ता मुँ लड़का कर क्यों लेट गया है तो चित्र में कुट्ता मुँ लड़का कर आराम कर रहा है पुझडिक कहां कहां जा सकती है तो पुझडिक सब्जी बेचने कहां कहां जा सकती है तेकों जड़ी, सेरी, गले गले, महले महले, सब्जी पेचिनी जा सकती हैं। रिशे में एक ही यातरी क्यों बेखा हुआ हैं, तो रिशे में एक ही यातरी इसलिये बेखा हैं, क्योंकि रिशे वाले को दूसरे पेसेंजर नहीं मिले। इसलिए एक ही यात्री बेखा हुआ है उसके आगे है पेज नमबर दो पे यहां पे दुसरा चित्र दिया है तो पहले तो मैं आपको चित्र दिखा देऊ चित्र में क्या-क्या हो रहा है तो यहां पेख जो साइकिल वाला है वो हवा टायर में हवा बर रहा है तो उस टायर में हवा ज्यादा भरने की वज़ से टायर फट गया है क्या हुआ हवा ज्यादा भरने से टायर फट गया है तो यहाँ पे इस चित्र में विखाया गया है कि टायर फटने से क्या क्या हुआ यहां पर पहला प्रस्न पुचा है कि फिक्र देखकर टायर फटने पर क्या क्या हुआ है तो टायर फटने पर जो आदमी है मतलब कि जो साइकिल में हवाब रहा था वो आदमी गीर जाता है और जो दुगान के डंडे पर टोटा बेठा हुआ है वह टोटा उढ़ने लगता है और जो पुझड़ी मागे टोकरी रखकर सबजी बेचने जा रहा है उसकी टोकरी गीर जाती है जमिन पे सारी फॉल और सब्चिया गुफर जाती है और जो गुबारे वाला गुबारे पेचने जा रहा है उसके हाथ से गुबारे छुट जाते हैं और हवा में गुबारे उड़ जाते हैं जो उसके पास में धूची बेचा हुआ है वो टायर खटने के आवाज सुन पर डर कर सड़क पर जा गिरता है और जो उसके पास में फुट्ता सोया हुआ है वो उपकर दुबने लगता है तो यहां पे टायर फटने पर क्या क्या हुआ एसा प्रस्न पुछा है तो उसका उत्तर है कि टायर फटने पर यहां पे आदमी गिर जाता है कुजडी की कोकरी गेज जाती हैं सब्ची गरुदर हो जाती हैं गुबारे वाले के गुबारे हवा में ओल जाते हैं मुची सड़क पर आ गया हैं तो ता उतकर दोडने लगता हैं तो ता दंडे पर से उतकर दोडने लगता हैं इस तरह की प्रिया इस चित्रों में दो लगी है उसके पाद दुसरा है तायर के अलावा पटने वाली चीज़ों के नहां लिखे तो तायर के अलावा तो गुबारा पट्टा है फूट गोल है यह सब पटने वाली चीज़े हैं उसके आगे ही रिक्षे वाला बाइक से arna टक्राया तो जो बाइक वाला है वो सरी से बाइक नहीं चला रहा जो पिछे से रिक्षे वाले से बाइक वाला टक्राया टायर फटने का प्रभाव इन पर किन पर नहीं पड़ा तो सड़क पर नहीं पड़ा और जो साधन थे उस पर नहीं पड़ा और जो रुखाने थे उस पर नहीं पड़ा मोची क्यों रास्ते पर आ गया तो मोची टायर फटने की आवाज सुन कर डर कर रास्ते पर आ गया उसके बाद आगे हैं चित्र देखकर निम्नली की प्रस्न के उतर देखिये जैसे यहाँ पे दिया है कि रबर की चीजी टायर के अलावा फटने वाली रबर से बनी हुई चीजों के नाम लिखे तो रबर से बनी हुई चीजे जैसे बास्केट बोल्ट फूट बोल्ट और गुबारे बोल्ट तकिया मून बोकर ये सब क्या हैं रबर से बनी हुई चीजे हैं तो टायर फटने से पहले क्या हो रहा था टायर फटने से पहले क्या हो रहा था तो टायर फटने से पहले साइकिल की दुकान वाला टायर में हवा बर रहा था गुबारे वाले गुबारे पेजने जा रहा था कुजडिन सबजिया लेकर टोकरी में सबजिये पेजने जा रही थी दोरी से बंदे हुए गुबारे अलग होकर हवा में उडने लगे और मोची का सामान इधर उदर विखर गया और लेटा हुआ कुट्टा रोडने नगा उसके आगे टायर क्यों फटा तो टायर पुरा ना था इसलिए हवा अधी भर जाने से टायर फटा उसके आगे हैं चोथा प्रस्णा टायर फटने के बाद क्या क्या हुआ तो टायर फटने के बाद टायर में हवा भरने वाला आदमे घेर जाता है फुजडी की सर से तोकरी घेर जाती है और सबजिया जमिल पर दिखर जाती है तोता घबरा कर डंडे पर से उड़ने लगता है दोरी से बंदे हुए गुबारे फूपर हवा में उड़ने लगते हैं और मोची का सामान इधर उदर विखर गया है लेटा हुआ कुट्टा दोरने लगता है इस तरह की चीजी टायर फटने के बाद यहां पेव भी हैं उसके बाद दिया हैं निमनलिखीत परिचित पड़कर उसका अनुलेखन कीजे विधया धिमित्रों अनुलेखन का अर्थ हैं जेशा परिचित लिखा हो उसको देसे ही देखकर आपको लिखना है अगर एसा लिखा हो ते परिशी कच्छित पड़कर गुजराति में अनुबाद कीजिये अनुबाद कीजिये यानि की विह हिंदी का गुजराति करणा है अनुलेखन यानि कि जेसा लिखा है वेसा का वेसा लिखना उसके बाद यहाँ पे दो चित्र दिये हैं चित्र देखकर क्या-क्या अंतर हैं दोनों चित्रों में बताने हैं तो यहाँ पे सूरियों में जो सूरियों का चित्र दिया हैं उसमें भी दोनों में अंतर है और उसके पास में एक फूल की डाली है उसमें अंतर है यहाँ पे जो बतक तेर रही है उसके चोज में भी दोनों में अंतर है उसके बाद मचली दी है मचली में भी दोनों में अंतर है उसके बाद जो पमल का फूल है उसमें भी अंतर है बारा मासी का फूल है उसमें भी दोनों में अंतर है इस तरह दोनों चित्रों में अलग-अलग अंतर दिखाई दे रहे हैं तो यहां यह चप्टर पूना हुआ अब दूसरा चप्टर दिखते हैं तब याद तुम्हारी आती है तो यहां पे दुसरी काव्य है तब याद तुम्हारी आती है इद्याथिमित्रों इस पार्ट के लेख़क है राम नरेश प्रिपाधी अगर यह सा पुछा चाहें तब तुम्हारी आती है इस पार्ट के लेख़कों थे तो सबको आना चाहिए राम नरेश प्रिपाधी यहां राम नरेश प्रिपाधी है उनका जन्म चार मार्च अठारासो निव्यासी को उत्तर प्रदेश में सुल्तानपूर जिल्ले में कोईपूर गाउं में हुआ था बेकवी, उपन्यासकार, नाट्यकार और आलोग छो है उनकी मुख्य कावेपूरतिया मिलां, पधि, स्वपन और मांसी हैं स्वपन पर खुण है हिंदुस्तानी अकादमी का पुरस्कार मिला उनकी है प्रभु आनन्दाता ग्नान हमको दिजिये प्राधना बहुत प्रसित है उनका निदन 16 जहनवरी 19 बरामवे को भुआ था सुब का भातावारा कुश्मूमा होत है कैसा होता है सुब सुब का भातावरान होता है और प्रक्रुपी के कणण कण का दर्शन होता है, पारी स्रिंचीव होती है, शुलों का दर्श्य, मन मोहब यानि मन को हर देता है, और आकर्शवब होता है, इस तरह का यहाँ पे इसका कविता में इसका सुदर वरनां किया हुआ, तो यहाँ पे तब याद तुम्हारे आती है, जब बहुत सुब चिडिया उठकर, उसी के घीत गाती है, यानि कि जब बहुत, यानि कि सुब चल्दी उठकर, जो चिडिया है, वो सबसे पहले सुब में जाती है, यानि कि उठती है, और खुशी के खुच गीत गाती है, इसलिए अगर एसा प्रस्ण उठा जाए, कि सुब में उठकर, उसी के घीत कौन गाता है, तो सुब में जल्दी उठकर, उच खुशी के घीत चिडिया गाती है, चिडिया बहुत सुब उठकर, उच उसी के घीत गाती है, कलिया दर्वाजे खुल खुल, जब दुनिया पर मुस्काती है, यानि कि जो फूल आता है, फूल खिलने से पहले कली होती है, वो कली दर्वाजे खुल, यानि कि फूल खिलता है, सुब में फूल खिलता है, तब इसा लगता है कि कलिया दर्वाजे खोल खोल यानि कि फूल खिलता है तो उसकी कली खिलती है तो दर्वाजे खोल खोल तुनिया पर मुस्काती है खुस्बू की लहरे जो खुल खिलता है उसकी खुस्बू आती है उसकी लहरे लहरे यानि कि तरंगे जब गर से बहार आदोड लगाती हैं, सब हवा में फेलती हैं, हे जग के सिर्जनहार प्रबुं, तब तुम्हारी याद आती हैं प्रकूधी की इस तरह की गतना को देखकर प्रबुं की याद आती हैं हे जग के सिर्जन हार प्रभो यानि कि इस्वर को इस्वर की केसी लिला है वो पुद्रत की करिश्पाने कुस्बू की लहरे आती हैं, फूल खिलता हैं, चिडिया खुशी के घित गाती हैं, या सब जब देखते हैं, तब किसकी याद आती हैं? सिर्जन हार प्रभो की याद आती हैं, जब चम चम बुंदे गिरती हैं, यानि कि जब बारिस होती हैं, तब बारिस की जब बुंदे गिरती हैं, उसकी आवाज के सी आती हैं? चम चम, जब चम चम बुंदे गिरती हैं, विजली चम चम कर जाती हैं, तब आकास में विजली की चम चम कर चमतारा होता हैं, चम चम जेसी आवाज आकास में होती हैं, मेदानों में बान बागों में जब हरियाली लवराती हैं जब बारीश किरती हैं बनों बागों में हरियाली चा जाती हैं सब जगां हरे कलर का हरे हरे हरियाली दिचती हैं जब ठंडी ठंडी हवा कहीं से मस्ती ठोकर लाती हैं याने कि जब बारी स्मूती हैं तब धरती पर हरियाली चाँ जाती है और ठंडी ठंडी हवा चलती हैं एसा लगता है कि ठंडी ठंडी हवा कहीं से मस्ती ठोकर लाती हैं ये जग के सिर्जनहार प्रबो ताब तुम्हारी आ जाती हैं इस तारी बटनाव को देखर भगवान इस्वर प्रबो सिर्जनहार यानी की जोस्रुष्टी की रचना करता है उसकी याद आती हैं तो यहाँ पे हरियाली यानी की हरा भरा डोना यानी की भोज उठा ना तो यहाँ पे कभी कहते हैं के सवार मा दरवाज वैली सवारे पक्षियो उठी ने एवी रिते कल्रव करेवा लागे छें जाने कोई खुशी ना घीत गाई रहया है जारे कड़ियो पुताना ध्वार खोली खोली ने दुनिया पर स्मीत करवा लागे छें जारे सुगननी लहेरो हवा माथी निकडिने फूलो माथी निकडिने चारे तरव फेलावा लागे छें त्यारे आस रुष्टीना सरजन हार प्रभूनी या दावे छें वर्सार उतुमा जारे छम्-चम वर्साद पडे छें छम छम वर्साद ना तिपानीचे पडे छें अने चम्-चम करीने विजले चमके छें त्यारे मेदानों वनों उने बगीचाओं मां हरियाली लहिरावा लागे छे च्यारे ठंडो ठंडो कवन पंड क्या थी पूतानी साथे बरपूर मस्ती लईने आवे छे त्यारे हेश रुष्टीनी रचना करनार इस्वर प्रभू तमारी याद आवे छे एवो आगावे मां इस्वर नों संदेशो छेव तो जैने कि इस कविता में एसा प्रस्ण पुछा जाए कि सुबह होते ही क्या क्या होता है तो सुबह होते ही चिडिया चहचहाती है कलिया खिलने लगती है खुस्बू की लहरे फुलो से खिल कर निकल कर बन चारो और खेल जाती है सुबह होते ही क्या क्या होता है तो सुबह होते ही खक्सिया अकल रव करते है खुस्बू की खुस्बूआ चारे और खेल जाती है कलिया खिलने लगती है उसके बाद दूसरा प्रस्णा है मेदानों में हरियाली कौब चाह जाती है तो मेदानों में हरियाली वर्सारुतु में चाह जाती है कौब चाह जाती है वर्सारुतु में मैदानों में हरीयाली कब चा जाती है, तो मैदानों में हरीयाली वर्षा रुट्व में चा जाती है。 आपको प्रभु की याद कब आती है? तो आपको प्रभु की याद तारे, सूरज और सागर, परवत, आदी प्रकृती के सुन्दर और अद्गुत रुपो को देखकर मुझे प्रभु की याद आती है तुम सुबह में उठकर क्या-क्या देखते हो तुम सुबह में उठकर क्या-क्या देखते हो सुबह में जब हम उठते हैं तो क्या-क्या देखने को मिलता है तो मैं सुबह उठता हूँ, देखता हूँ कि पुर्वर दिशा में सुर्य ड़य हो रहा है, यानि कि सुबह उठे ही धिरे धिरे पुर्वर दिशा में सुर्य ड़य होता है, चिडिया चंचहा रही है, पलिया खिल रही है, लोग अपने अपने काम में वियस्त है और पाट साला में आने वाले विक्यार थी गर से बहार निकल पड़े हैं दूद वाला गर-गर और अखबार वाला गर-गर अखबार पहुंचा रहा हैं इस तरह सुबह उठकर ये द्रस्य दिखने मिलता हैं उसके बाद जब कोई वाक्य दिया हो चित्रों को देखकर बचन परिवर्टन कीजिए तो बचन परिवर्टन में विध्यार दिमित्रों एसा दिया हो कि चिडिया उड़ती है उसका बचन परिवर्टन करना है विध्यार दिमित्रों तो बहुं बचन होगा केसे बाख्य बनेगा चिरिया उरती है उसके बाद दुसरा है कली खिरती है परिया खिरती है तो उसका भचन परिवर्टन होगा परिया खिरती है परिया खिरती है परिया खिरती है उसके बाद दुसरा बाद क्यों है कि बुंद गिरती है बुंद गिरती है तो क्या आएगा बुंदे गिरती है बुंदे गिरती है इस तरह जो सब्द दिया राक्य दिया हो वचान परिवर्टन करके यानि कि एक वचान में दिया हो तो बहुवचान करना वचान परिवर्टन यानि कि इस तरह के बाद क्यों परनाने जैसे दर्वाजा खुला है तो दर्वाजी खुले है लड़की खेलती है तो लड़किया खेलती है इस तरह के बचान परिवर्तान करके वाक्यों बना सकते हैं उसके आगे हैं सब्दों को उचित क्रम में रखकर और्थपूना वाक्यों बनाईएं यहाँ पे जो सब्द दिये हैं चित्रों को देखकर सब्द लेकर वाक्यों बनाने जल ही जीवन है खुलो में रंग कौन भरता है, बादल में कितने बिजली क्यों चमकती है, उसके आगे हैं, प्रस्न चार, सबसे तेज कौन है, तो सबसे तेज कौन है, असोप, मया, मुकूल, सबसे तेज कौन है, चात्रों को साथ साथ में यूद में बाटिये और अपने नाम से पहले वाणा का अनुसार, सब्दकोस के क्रम के मुताबित, खड़ा रहने को कीजिए, उसके बाद प्रस्न पांच है, निचे दिये वे सब्दके और सब्दकोस से ढून कर, तेजी से कौन बता सकता है, जैसे क कुप तो कोयल की बोले, इरादा तो संकर, तरुबर तो स्रेष्ट या बड़ा रोक्स, मुग्द तो मोहित, गुजारिस तो निवेद, उसके बाद आगे सद्दय के जो प्रस्ना है विध्याते में तो यह आप लोग लिख देना, और यहाँ पे प्रस्ना तीन है, जो से ढूंद कर आपको उसके और तरुखने हैं, और उसके बाक्यों बनाने हैं, जैसे के सुबह तो प्रातवकाल, हम प्रातवकाल कहते हैं, खुशी तो आनन, आज में बढ़ा आनन में आया, खुश्बूर तो सुगन, बहुत तो ज्यादा, मुश्काना तो हसना तो यहाँ पे दूसरा पार्ट पूनन होता है, विट्यावज मित्रों, इसके बाद ही होगीता दिस्ता है, अब जब नेक्स प्रेड आईगा, तब आगी के पार्ट के पुर्दा बतान, मैं कर लाँगी, आज का यह लेक्चर यहाँ पे पूनन करते हूं, नमस्ते विट्य का लाँ हो नेक्स पुर्दास भाँणा दून करन्षों, इसके बाता है के दूसल है के दोचीता पónक्ते बाता है क Krism média दोनत proven upोन अलस चा पो हो आिसे इसके जड़ करें, भी उता करिक मित्षक, क्ता रहीं हो लाँणर्स दिन का है जा आपक्थाणा खोल सते कर फर्बॉब